सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं शानदार होंगे। आज का जो सेशन है थोड़ा बड़ा होने वाला है, इसमें हम लोग जितने भी फिगर ऑफ स्पीच होते हैं ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसको पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो एक ही वीडियो में पूरा कमाल करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को without waste of any time. जहां जहां ये सिलेबस में है फिगर ऑफ स्पीच, उस उस जगह के लिए, उस उस एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। सो, इसको मैंने बहुत डिटेल से लिया है, बहुत ही इसमें मैंने क्या किया है, एग्जाम्पल लिए हैं जो क्वेश्चन एग्जाम पे आते हैं, ठीक है। तो उसको ध्यान देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं फिगर ऑफ स्पीच क्या है। Figure of speech in a deviation from the ordinary use of word with a view to increase their effect. जैसे कोई व्यक्ति होता है ना, वो क्रीम पाउडर लगाता है, वो लगाता है क्यों है कि वो और ज्यादा सुंदर दिख सके, ठीक है। उसी तरह कोई शब्द होता है, कोई लाइन होती है, कोई रचना होती है, उसमें अगर हम फिगर ऑफ स्पीच का प्रयोग करते हैं वो इसलिए कि उसको और ज्यादा सुंदर बनाया जा सके, ठीक है, उसके इफेक्ट को और ज्यादा बढ़ाया जा सके, ठीक है। तो ये होता है फिगर ऑफ स्पीच का काम, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं simile, metaphor, personification, paradox, ठीक है, Irony और इसके साथ Hyperbol. मतलब टोटल हम छह जो हमारे सिलेबस में है इंग्लिश पीजीटी और टीजीटी के, उसको हम पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बताना हूँ सिमिली क्या होती है। सिमिली ऐसे शब्द होते हैं, सिमिली ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें कंपैरिजन किया जाता है, समानता बताई जाती है और ऐसा बताया जाता है जैसे वो बिल्कुल वैसा ही है, जैसे राम कृष्ण जैसे ही हैं, ठीक है, भगवान है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे जो जैसे ही शब्द आया ना, मतलब लाइक, सच, एज, तो ये जो वर्ड होते हैं वो सिमिली में आपको दिखाई देंगे। जैसे मान के चलिए अगर आपको किसी सेंटेंस में लाइक, सच और एज जैसे वर्ड मिलते हैं, ठीक है, तो वहां पे सिमिली होता है, ठीक है। जैसे a simile is a figure of speech that make a comparison between two different thing, it is a direct comparison. अच्छा, ये भी एक चीज ध्यान रखना है कि सिमिली जो है वो डायरेक्ट कंपैरिजन है और जो Metaphor होता है ना वो इनडायरेक्ट कंपैरिजन होता है, ठीक है। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। जैसे मैंने बोला Lakshmi is beautiful like rose, मतलब लक्ष्मी इतनी सुंदर है जितनी कि रोज, जितना कि रोज, ठीक है, जैसा कि रोज, लाइक, ठीक है। Our soldier are as brave as lion, हमारे जो सोल्जर्स हैं, इंडियन जो आर्मी के सोल्जर्स हैं, वो इतने बहादुर हैं जैसे कि लॉयन, शेर, ठीक है। We bear her along like a pearl on a string, ठीक है, वो मतलब इस प्रकार से डोली में चल रही है जैसे कि किसी धागे में पिरोए हुए मोती, ठीक है, ऐसा, ठीक है। She is as fresh as dew, वह उतनी फ्रेश दिख रही है जितना कि ड्यू, ठीक है।
Rahul is as fast as Rohan, ठीक है, राहुल जितना तेज है जितना कि रोहन, मतलब एज एज कहीं मिले ना, लाइक मिले, सच मिले, तो ऐसे शब्द जहां पे मिलते हैं वहां पे होता है फिगर ऑफ स्पीच कौन सा, सिमिली होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको समझना है, और भी एग्जाम्पल मैंने दिए हैं वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, उम्मीद करता हूं। आगे चलते हैं, ये कुछ और एग्जाम्पल दिया है, my love like a red red rose, ये बहुत फेमस लाइन है आपके इंग्लिश हिस्ट्री की, ठीक है। तो ये भी देखिए कैसा, लाइक, लाइक शब्द आ गया ना, ठीक है, जहां जहां लाइक एज सच जैसे शब्द आएंगे वहां पे सिमिली होती है, ठीक है। चलते हैं दूसरा फिगर ऑफ स्पीच हम देखते हैं, Metaphor. Metaphor एक्चुअली होता है इनडायरेक्ट कंपैरिजन होता है। इनडायरेक्ट कंपैरिजन मतलब कहा भी जाएगा लेकिन लाइक सच एज जैसे शब्द इसमें नहीं आते, ठीक है, मतलब कहा भी जाएगा लेकिन इनडायरेक्ट रूप से, ठीक है। तो यहाँ पे Metaphor होता है। Metaphor जो है सिमिली का उल्टा होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि Metaphor क्या है, किसका उल्टा होता है, सिमिली का, Irony का, इस तरह से चार एग्जाम्पल आ जाएं तो आपको बताना क्या है, सिमिली का, ठीक है। Metaphor is a figure of speech which make an implied or hidden comparison between things that are unrelated but share some common characteristic. In it is um, indirect comparison, ठीक है। मतलब यहाँ पे कंपैरिजन होता है लेकिन उसमें कुछ ना कुछ ऐसा अ, समानता भी होती है थोड़ी बहुत, जो मतलब एक दूसरे को क्या करते हैं, मिला के रखती है, ठीक है। जैसे मैंने बोला, एग्जाम्पल एक दिया, मैंने बोला लाइफ is a game, भैया ये लाइफ नहीं है, ये गेम है। अच्छा गेम कैसे है भैया? जैसे गेम पे बार बार कुछ ना कुछ परेशानियां आती हैं, जीत होती है, हार होती है, वैसी लाइफ होती है। तो यहाँ पे लाइफ को क्या बता दिया भैया, गेम बता दिया, तो लाइफ is a game, ठीक है। तो ऐसा ये इनडायरेक्ट कंपैरिजन हुआ, इसी को बोलते हैं Metaphor, ठीक है। You are my sunshine, अब तुम नहीं हो, तुम तुम कौन हो, तुम मेरी सनशाइन हो। अब कौन हो तुम, मेरी सनशाइन, ठीक है। सनशाइन तो धूप होता है, ठीक है, लेकिन क्या हुआ, you are my sunshine, ठीक है। तो ये जो इनडायरेक्ट कंपैरिजन है ना, उसे कहते हैं हम Metaphor, ठीक है। जैसे मैंने बोला लाइफ is a dream, भैया लाइफ नहीं है ये, लाइफ क्या है, ड्रीम है ये, ठीक है। लाइफ कैसी है, ड्रीम जैसी है, ठीक है। Life is a game, life is a dream, ठीक है। Kalidas is the Shakespeare of India, Kalidas कौन है भैया, शेक्सपियर ऑफ इंडिया है। अब कालिदास को कैसा बता दिया गया, शेक्सपियर जैसा। तो यहाँ पे लाइक सच है जैसे शब्द नहीं आए ना, तो ये Metaphor हुआ। अगर ऐसे बोल देते like Kalidas like a Shakespeare of India, ठीक है, तो वहां पे लाइक शब्द अगर यूज हो जाता तो वो क्या हो जाता, वो हो जाता आपका सिमिली, ठीक है। तो ऐसे अपन को समझना है, ठीक है। Life is not a bed, not a bed of rose, ठीक है, मतलब जो जीवन है ना वो गुलाब का, गुलाब का बिस्तर नहीं है, ठीक है। अब ये नहीं बोला गया कि मतलब जीवन कठिनाई भरा है, बस क्या बोल दिया गया, जीवन जो है गुलाब का जो है बिस्तर नहीं है, मतलब आप जब जब देखो तब आराम करते रहो, ऐसा नहीं है। मेहनत करनी पड़ती है यहाँ पे, जैसे आप लोग कर रहे हैं, अभी पढ़ रहे हैं ना, किसी का पढ़ने का मन करता है क्या? नहीं करता, फिर भी आप लोग पढ़ रहे हैं। I see a lily on the brow, ठीक है, मैंने तुम्हारे आईब्रो, ये ब्रो जो लिखा है ना ये आईब्रो है, ठीक है, कि उसके ऊपर क्या देखी, लिली देखी, ठीक है, एक फूल, मतलब यहाँ पे सुंदरता का जो बखान है वो किया जा रहा है, ठीक है। Revenge is a kind of wild justice, ये बहुत अच्छा है। जो रिवेंज होता है, बदला होता है ना, वो एक प्रकार का जस्टिस होता है, लेकिन कैसा, वाइल्ड जस्टिस होता है। मतलब आप रिवेंज कब लेते हो, उसने ऐसा किया तो मैं भी उसके साथ ऐसा करूंगा, तो ये जस्टिस है, लेकिन ये कैसा जस्टिस है, वाइल्ड जस्टिस है, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट्स चलते हैं Personification पे। Personification क्या है, तो Personification पे होता है जब आप कोई ऐसी, जब कोई आप आ, कह सकते हैं, तो जब कोई आप क्या ऐसा देखें जहां पे कोई चीज वस्तु की हो, ठीक है, मतलब हो पर्सन की, लेकिन उसकी क्वालिटी किसको बताई जा रही हो, वस्तु के लिए बताई जा रही हो। कैसे, मतलब जैसे मान के चलिए कोई चीज बस जो आदमियों में होती है, जैसे जो डांस कौन करता है, आदमी करता है, लेकिन हमने बोला ये जो फूल है ना, ये देखो डांस कर रहा है। अब ये जो फूल है वो क्या है, एक वस्तु है, लेकिन वो डांस कर रहा है। तो इसी चीज को क्या बोलते हैं, तो इसी चीज को क्या बोलते हैं हम, Personification, ठीक है। तो हम चलते हैं सेंटेंस पे, तो ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है time flies and waits for none, जो समय है वो उड़ता है और किसी का इंतजार नहीं करता। अब ये बताइए समय जो है ये क्या है, समय क्या उड़ता है? नहीं उड़ता ना, उड़ता तो कौन है, चिड़िया उड़ती है, ठीक है। और वेट फॉर नो मैन, ये किसी का इंतजार नहीं करता, लेकिन इंतजार तो कौन नहीं करता, आदमी नहीं करता किसी का, ठीक है, या करता है। तो इंतजार और फ्लाई ये दोनों ही क्या है, जीवित, लिविंग थिंग की ये क्वालिटी है जो नॉन लिविंग थिंग मतलब टाइम के लिए बताई जा रही है, इसी को बोलते हैं Personification, ठीक है। जैसे लिखा है flower were dancing in the garden, जो फ्लावर है भैया वो डांस कर रहे हैं इन the garden में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो डांस, डांस करने का जो है ना वो फ्लावर कर रहे हैं, तो ये चीज है। Opportunity knock at the door but once, ठीक है, अपॉर्चुनिटी जो है खटखटाती है दरवाजा एक बार, ठीक है, ये चीज बताई गई है। Anxiety is sitting on her face, जो एनएक्साइटी है, जो चिंता है वो आपके फेस पे बैठी है। अब बताइए चिंता बैठने वाली चीज है कोई? बैठता कौन है भैया, आदमी बैठता है। तो यहाँ पे आदमी बैठता उठता है, लेकिन यहाँ पे बात को बोल रहा है कि एनएक्साइटी बैठी हुई है आपके फेस पे, इसी को बोलते हैं भैया लव is blind. तो ब्लाइंड तो आदमी होता है, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, लव is blind, ठीक है। तो ये चीज होती है। The moon veiled on her face, जो चांद है वो घूंघट किए हुए है, अपने फेस को ढके हुए है। तो घूंघट तो महिलाएं करती हैं, ठीक है, अब वो भी नहीं करती लेकिन करती थी पहले, ठीक है, तो वो चीज है, अभी भी कुछ करती हैं। But patience to prevent the murmur and soon reply, ठीक है, but patience the prevent that murmur soon reply, मतलब जो पेशेंट है ना वो थोड़ी देर परेशान होता है लेकिन वो रिप्लाई जल्दी करता है, ठीक है। तो रिप्लाई तो आदमी करता है, यहाँ पे पेशेंस को बताया जा रहा है, ठीक है। Time and tide waits for none, time और टाइड किसी का इंतजार नहीं करते, मतलब समय और लहरें किसी का इंतजार नहीं करती। तो ये बताइए, तो इंतजार तो कौन नहीं करता, आदमी नहीं करता, ठीक है।
Authority forget a dying man, ठीक है, जो अथॉरिटी होती है वो भूल जाता है डाइंग, मरता हुआ आदमी। तो ये कुछ मैंने आपको Personification के एग्जाम्पल्स बताए हैं। मैं अब चलता हूं आप लोग को बताता हूं Paradox, ठीक है। Paradox क्या होता है? Paradox मतलब होता है कि जब आ, क्या विरोधाभास हो जाए, ठीक है। विरोधाभास कैसे हो जाए? जैसे मान लीजिए मैंने बोला आ, आ, मैं झूठ नहीं बोलता, यही मैं झूठ बोल रहा हूँ, ठीक है, मैं झूठ नहीं बोलता, यही मैं झूठ बोल रहा हूँ, इसी को बोलते हैं क्या? Paradox, ठीक है। तो Paradox मतलब समझ में आया आप लोग को? मैं अभी समझाता हूँ और एग्जाम्पल देके तो आपको ज्यादा अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। सो एग्जाम्पल पे चलते हैं। मतलब यहाँ पे होता क्या है कि एक ही सेंटेंस में उल्टी सीधी चीजें लिखी होती हैं। जैसे मैंने एक क्वेश्चन लिखा, you can save money by spending it, मैं तुम ना पैसे को जमा कर सकते हो खर्च करके। अब ये बताइए, एक तो पैसे को सेव करने की बात कर रहा है, सुरक्षित करने की, और कैसे बात कर रहा है, खर्च करके। तो ये हुआ ना एक कॉन्ट्राडिक्टियल सेंटेंस। तो ऐसी सेंटेंस को हम क्या बोलते हैं भैया? Paradox बोलते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जैसे I know one thing that I know nothing, ठीक है। I know one thing, मैं एक चीज जानता हूं, that I know nothing, लेकिन मैं नहीं जानता, ठीक है। तो ऐसा नहीं बोलते आओ आओ तुम्हें एक चीज बताएं और फिर उसको बोल देते हैं नहीं बताएंगे, नहीं है कोई चीज ही नहीं है। ऐसी चीज को ऐसे चीज, ऐसे वर्ड को बोलते हैं। This is the beginning of the end, ठीक है, यह शुरुआत है अंत की। अब ये देखिए कैसा क्वेश्चन हो गया, this is the beginning of the end, ठीक है। डीप डाउन, गहरा जाओ, you are really shallow, ठीक है। तो यहाँ पे डीप डाउन, गहरा जाओ, तुम उथला हो, है ना, सैलो, सैलो मतलब ऊपर ऊपर, उथला। तो ये जो चीज है ना, ये सेंटेंस कैसा हुआ, ये सेंटेंस हुआ आपका कॉन्ट्राडिक्टियल, ठीक है। I am compulsive liar, बाध्यकारी झूठा, ठीक है। I am compulsive, compulsive liar मतलब बाध्यकारी झूठा। Man work for together whether they work together और अपार्ट, ठीक है। मैन वर्क टुगेदर, जो मैन है वो वर्क टुगेदर साथ में काम करते हैं, वेदर they work together और अपार्ट, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक बार साथ में काम करने के बोलता है, एक बार अपार्ट बोलता है अकेले, ठीक है। ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट की लाइन है, ठीक है। तो ये चीज हुई क्या आपकी भैया, ये हुई Paradox, ठीक है। अब चलते हैं Irony पे, ठीक है। तो Irony को मैं आप लोग को बताऊं कि Irony क्या है। Irony का क्या है कि Irony ये है कि हम एक्चुअली जो बोलना चाहते हैं वो ना बोल करके कुछ और बोलें, और जो समझने वाला है वो कुछ और समझे। जैसे हमने बोला तुम बहुत होशियार हो, ठीक है। अब मैंने उसको बहुत अच्छा बोला, ठीक है, लेकिन उसने समझा क्या वो बहुत बेकार है, ठीक है, वो मुझे ताना मार रहा है, ठीक है। या मैं बोल दूं हाँ मैं जानता हूं तुम कितने होशियार हो, तो ये जो शब्द बोला ना कितने होशियार हो, अब मैंने बोला किस टर्म में, बेकार वाले टर्न में, वो समझ क्या रहा है अच्छे वाले टर्न में, तो इसे बोलते हैं आर्नी, ठीक है। हालांकि आर्नी जो होती है वो अच्छी आर्नी जो होती है हमेशा किसी ना किसी व्यक्ति को सुधारने के लिए बोली जाती है, मतलब इसका जो प्रभाव होता है वो गलत नहीं होता है, अच्छा होता है, ठीक है। तो चलिए मैं बताता हूं आप लोग को, तो ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। एग्जाम्पल पे चलेंगे, ठीक है। So dear students, irony, there are three types of irony. सबसे पहले तो जान लीजिए आर्नी जो होती है ना वो तीन तरह की होती है, एक वर्बल, एक सिचुएशनल और एक ड्रामेटिक, ठीक है। तो तीनों तरह की आर्नी होती है। आप भी REWA INSTITUTE से अगर जुड़ना चाहते हैं ना देवियों सज्जनों, तो ये देखिए एक नंबर है, इस पे आप कॉल करके जुड़ सकते हैं, या दूसरा REWA INSTITUTE app है हमारा, उसको आप ज्वाइन करके भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं वर्बल आर्नी। वर्बल आर्नी क्या होती है, जो अपन लोग बोलते हैं, the speaker intentionally use the word which he does not really mean to say, exaggerate और overestimate the character of a thing और पर्सन, ठीक है। मतलब यहाँ पे स्पीकर जो कहना चाहता है ना वो एक्चुअली वो होता नहीं है, उसका कुछ मतलब और होता है, जो समझने वाला होता है वो कुछ और समझता है। हो सकता है वो बढ़ा चढ़ा के एग्जैगरेट ओवर एस्टिमेट करके समझे, ठीक है। तो वो चीज होती है आर्नी। कौन सी भैया? वर्बल आर्नी। अब वर्बल आर्नी का मैं एग्जांपल दूं, you are a great scholar. मैंने बोला तुम बहुत अच्छे स्कॉलर हो, ग्रेट महान स्कॉलर हो, और तुम समझ गए यार मेरा मजाक कर दिया इसने, तो मजाक उड़ा दिया मेरा, ठीक है। तो ये होता है verbal irony. It is good to see you too, ठीक है, it is good to see you too. तो ये क्या हुआ आपका, ये भी एक वर्बल आर्नी का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। मुझे तुम्हें देखकर, अ, मुझे, अ, मतलब it is good to see you too, मतलब मुझे भी तुमसे मिलकर ना बहुत खुशी हुई। जैसे किसी ने बोला कि मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई, तो आप भी बदले में अब क्या बोलें, मैं नहीं मुझे भी बहुत खुशी हुई आपसे मिलके, लेकिन आप बोलना, अ, चाह नहीं रहे ऐसा, ठीक है, फिर भी आपने बोल दिया, तो वो चीज होती है। चलिए सिचुएशनल आर्मी की, अ, सिचुएशनल आर्नी की मैं बात बताता हूं। The difference between what is expected to happen and what actually happen in situational irony, the actual result of a situational, uh, situation is totally different from what was expected, ठीक है। यहाँ पे मतलब ये बताया गया जो डिफरेंट है, difference between, uh, what is expected to happen and what actually happens in situational irony, the actual result of situation is totally different. मतलब देखिए जो आप कहना चाहते हैं ना, जो आप करना चाहते हैं उसका रिजल्ट जो है ना कुछ और ही निकले, ठीक है। जैसे कि मैं आपको समझाता हूँ। अब देखिए the fire station burn down while the fireman are out of on a call, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आग कहाँ लगी है भैया, फायर स्टेशन पे लगी है, और जो फायर स्टेशन, जो फायरमैन है ना वो भाई वो वहां पे है ही नहीं, और जब वो है नहीं वो कॉल, उसका call, out of, out on a call मतलब बाहर है, ठीक है। अब बताइए आग भी लगी तो फायर स्टेशन पे लगी और फायरमैन भी नहीं है, तो इसी को बोलते हैं सिचुएशन। एक सिचुएशन ऐसी आती है ना एक पैसा वाले आदमी के पास भी पैसा नहीं होता कभी कभी, मतलब उसको जैसे आपने सुना होगा एक क्या होता है, एक रोड पे एक व्यक्ति होता है, उसकी थोड़ा से कंडीशन खराब जैसी दिख रही होती है, वो किसी से फोन माँगता है कि मुझे फोन करने के लिए दे दीजिए, तो उसको दो लोग चार लोग से माँगता है तो वो मना कर देते हैं। एक बेचारा दयावान तो वो दे देता है चलिए कर लीजिए आप फोन, ठीक है। तो जब वो फोन करता है तो फोन करता है तो उसके पास दो बढ़िया लैम्बोर्गिनी बड़ी बड़ी कार आ जाती हैं, ठीक है। तो वो जो मना कर रहे थे ना कि इस कारण से ये गरीब आदमी है, किसको फोन लगा देगा, क्या कर देगा, तो वो एकदम से क्या हो जाते हैं, शॉक्ड हो जाते हैं। तो वो सिचुएशन होती है। तो यहाँ पे फायर स्टेशन में आग लगी, फायरमैन ही नहीं है, तो इसी को बोलते हैं सिचुएशन are, situation Irony, ठीक है। A man who own a lawn maintenance business can not get grass to grow in on backyard. अभी एक क्या है, एक जो है ना लॉन मेंटेनेंस बिजनेस है उसका, मतलब वो लॉन मेंटेनेंस करता है, गार्डन को बढ़िया चकाचक एकदम हरा भरा रखता है, बढ़िया उसको उसकी कटिंग करता रहता है टाइम पे ग्रास वगैरह की। और उसके अगर आप घर जाओगे, उसके बैकयार्ड में जाओगे तो उसके घर खुद ही ऐसे ही पड़ा है, मतलब उस अपने घर पे वो नहीं करके रखा। तो ये चीज होती है, इसको बोलते हैं situation irony. A marriage counsellor file for divorce. अब ये मैरिज काउंसलर जो शादी कराते हैं लोगों की, बच्चों की, अब वो जो व्यक्ति है वो खुद ही डिवोर्स के लिए फाइल कर रहा है, तो उससे वो क्या शादी करा रहा होगा, ठीक है। तो ये चीज है। The police station get robbed. अब भैया यहाँ पे पुलिस स्टेशन ही रॉब्ड हो गया, चोरी हो गया उसमें उसका सामान, ठीक है, वहाँ चोरी हो गई। तो ये चीज होती है situational irony. A pilot has a fear of height. अब पायलट जो ऊपर ही ऊपर हमेशा उड़ता है, अब वही वही हाइट से क्या कर रहा है, डर रहा है, इसे बोलते हैं सिचुएशनल Irony, ठीक है। तो उम्मीद है समझ में आया होगा। अब ड्रामेटिक Irony की मैं बात बता दूँ आपको, जो ड्रामेटिक आर्मी होती है ना, Irony होती है, वो क्या होती है, उसका मतलब ये होता है कि जो ये एक्चुअली पिक्चर मूवी में होता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए सबको पता रहता है कि हीरो ही अंत में जीतेगा, ठीक है, फिर भी अपन मूवी को क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं, ठीक है। हमको ये पता है जो हीरोइन है उसकी शादी हीरो के साथ ही होनी है लास्ट में, लेकिन फिर भी हम क्या कर रहे हैं, उस पिक्चर को देख रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज होती है ड्रामेटिक, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन दिया है, two people are engaged to be married but the audience knows that the man is planning to run away with another woman. अब देखिए, मतलब यहाँ पे एक लड़का और एक लड़की जो है शादी की तैयारी कर रहे हैं, और उस जो प्यूपिल है, जो हम लोग ऑडियंस बैठे हुए हैं, तो हमको पता है कि भैया एक हीरोइन और है इसकी, तो इस ये ना उस हीरोइन के साथ जाने की तैयारी में, भागने की तैयारी में है, ठीक है। तो ऑलरेडी ऑडियंस को पता है ये चीज, लेकिन फिर भी हम लोग उस चीज को क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो इसे ड्रामेटिक Irony बोलते हैं, ठीक है। The character walks into a house and the audience knows knows the killer in in the house, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, हीरो मान लीजिए घर में छुपने के लिए जाता है, ठीक है। अब उसको नहीं पता कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ऑलरेडी जो विलन है वो छुपा हुआ है, लेकिन हम लोग जो हैं वो तो हम तो देख रहे हैं, हमको पता है कि वो जो जो हमारा जो हीरो है वो यहाँ जा रहा है जहाँ पे ऑलरेडी क्या है, एक वो छुपा हुआ है, विलन, तो वो उसको मार देगा। तो ये चीज है, ठीक है। एक रोमियो जूलियट आपने देखा होगा, in Romeo and Juliet Romeo think Juliet is dead, ठीक है। रोमियो सोचता है कि जो जूलियट है वो मर चुकी है, ठीक है, Juliet is dead, the audience know he is not, लेकिन ऑडियंस जानती कि वो अभी नहीं मरी है। तो लेकिन हीरो तो पता चला उसको, ऐसा दिखाया गया कि हीरो जान लगा कि वो मर गई है, लेकिन एक्चुअली ऑडियंस जानती है कि वो अभी जिंदा है, ठीक है। सो ये हुआ हमारी आर्नी। अब हम चलते हैं सीधे हाइपरबोल की तरफ। कहाँ चलते हैं भैया? हाइपरबोल की तरफ, हाइपरबोल की तरफ, हाइपरबोल की तरफ। सो डियर स्टूडेंट, हाइपरबोल होता क्या है मैं आपको बता दूं। हाइपरबोल मतलब होता है जब हम कोई चीज को बढ़ा चढ़ा के बताते हैं, ठीक है। मेरे घर में ना हजारों कारें खड़ी हैं, हजारों कारें, अब मेरे पास एक भी नहीं है और मैं बोल क्या रहा हूँ हजारों कारें खड़ी हैं, तो आप लोग समझ नहीं जाओगे कि सर तो ये पढ़ा रहे हैं, ये थोड़ा बहुत इनके पास हजारें कार कैसे आ जाएंगी। तो जो बढ़ा चढ़ा के बताते हैं ना वही होती है क्या आपकी हाइपरबोल, ठीक है। अपन लोग नहीं बोल देते जनरली, आप लोग ने सुना होगा बहुत सारे लोग ऐसे उधर उधर फेंकने की बात करते हैं, फेंकते नहीं है बहुत ज्यादा, तो वही फेंकने वाले जो लोग हैं वो हाइपरबोल करते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ ये हाइपरबोल वाले लोग कैसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ठीक है। तो चलते हैं आपके, यस। सो डियर स्टूडेंट, हाइपरबोल क्या होता है? इन बाइपर बोल थिंग are, यहाँ पे हाइपरबोल है, ठीक है, ये बाइपर नहीं हाइपर है, ठीक है। तो in in hyper hyper hyperbole thing are so as greater और लेस बेटर और वर्स देन they really are, मतलब जितना वो असलियत में है ना उससे ज्यादा किसी चीज को बताना ही हाइपरबोल कहलाता है, ठीक है। अब जैसे जो चीज है भी नहीं फिर भी उसके बारे में बहुत बढ़ा चढ़ा के बताना या बहुत कम करके बताना हाइपरबोल कहलाता है, ठीक है। जैसे इसका एक एग्जांपल मैंने आपको दिया, मैंने लिखा rivers of rivers of blood flood in the battle, ठीक है। वहां पे खून की, युद्ध में खून की नदियां बह गई, नदियां बह गई। अब नदियां थोड़ी बड़ी बही होंगी खून की, मतलब बहुत ज्यादा खून हुआ होगा, बहुत ज्यादा लोग मरे होंगे, लेकिन खून की नदियां बह गई, ठीक है। तो ऐसा I have not seen him for ages, मैंने तुमको बहुत एजेस, युगो युगों से मैंने तुमको नहीं देखा। अब भैया एक युग तो आप खुद ही नहीं देख पाए और आप बोल क्या रहे हो एक युगो युगों से तुमको नहीं देख पाया, ऐसा अपन बोल देते हैं ना। तो तुम तो उम्र का फूल बन गए, ऐसा अपन बोलते हैं। तो ये जो चीज है ना, ज्यादा किसी चीज को बताना, वही आपका हाइपरबोल कहलाता है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको समझाई हैं चीजें, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आई होंगी। और नेक्स्ट जो क्लास होगी हमारी वो होगी पोएटिक डिवाइस की या फॉर्म्स ऑफ पोएट्री कह सकते हैं आप, फॉर्म्स ऑफ पोएट्री की। तो सभी लोग फॉर्म्स ऑफ पोएट्री में जुड़ेंगे। आज का सेशन यहीं पे एंड होता है। Thank you for watching dear students.